बट अगर आप लोग ये स्कूटर क्यों लोगे उसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं तो सबसे पहला एंड सबसे बड़ा चीज़, नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? एंड आज इस वीडियो में हम लोग review करने वाले हैं Aprilia SR 125 के न्यू मॉडल के बारे में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा thanks to Sonia Motors, जिन्होंने अपने को ये ब्यूटीफुल स्कूटर प्रोवाइड किया है review करने के लिए। अगर आप लोगों को लेना है या फिर इसके रिगार्डिंग कोई भी तरीके का क्वारी है सो आप लोग नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएंगे, वहाँ पर कॉन्टैक्ट करके अपना क्वारी रिजॉल्व कर सकते हो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते और स्टार्ट करते हैं अपना review. गाइस जैसे आप लोग देख रहे हो अपने पास है ये SR 125 और SR 160, दोनों का review हम लोग करने वाले हैं। बट पहले इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं SR 125। दिखने में दोनों बाइक्स अच्छी है, दोनों बाइक सेम लगती है एंड दोनों बाइक में फीचर्स भी ऑलमोस्ट सेम ही है, बट इन दोनों के अंदर इंजन अलग अलग है। तो पहले हम लोग करने वाले हैं review SR 125 का। एंड यहाँ पे मैं आप लोगों को पहले तो ये चीज़ बता देता हूँ कि लुक वाइज काफ़ी अच्छा लगता है, नॉर्मल स्कूटर से थोड़ा सा हटके लगता है एंड डेफिनेटली इसका बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप लोग यहाँ पे फ्रंट में देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा फाइबर का फिनिश मिल जाएगा एंड सेम यहाँ पे जो ग्रैब रेल है वो काफ़ी अच्छा एंड हैवी लगता है। अगर आप लोग पीछे से देखोगे तो आपको ये स्कूटर कुछ इस तरीके का लुक देगा। एंड साथ में मैं आप लोगों को बोलूँगा कि इसके अंदर टोटल मिला जुला के 5 कलर ऑप्शन आ जाते हैं, जिसके अंदर से ये है ग्लॉसी वाला एंड इसके अलावा ब्लू वाला भी है। एंड अगर आप लोगों को मैट फिनिश चाहिए तो मैट में भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो लुक एंड बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसके अंदर। एंड अगेन अगर आप लोग यहाँ पे सीट देखोगे तो सीट भी काफ़ी बड़ा एंड स्पेशियस है, तो आप लोग आराम से इसके अंदर बैठ सकते हो। साथ में इसके अंदर जो आप लोगों को चीज़ें मिलेगी वो कुछ ये है कि आप लोगों को यहाँ पे अभी न्यू चीज़ है वो ये मिलेगा इसके अंदर इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि अभी फुल्ली LED है एंड इसके अंदर आप लोगों को बहुत सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। हाँ, इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं है, बट इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे LED headlight मिल जाएगा जो पहले आता था हेलोजन में, और पीछे भी आप लोगों को LED मिल जाएगा। फ्रंट में आप लोगों को हेलोजन वाले सिग्नल इंडिकेटर्स मिल जाएंगे एंड साथ में यहाँ पर आप लोगों को अगेन हेलोजन सिग्नल इंडिकेटर्स मिल जाएगा। बट अगर आप लोग ये स्कूटर क्यों लोगे उसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं तो सबसे पहला एंड सबसे बड़ा चीज़ कि नॉर्मल स्कूटर के मुकाबले अगर आप लोगों को ज़्यादा अच्छा स्टेबिलिटी चाहिए तो डेफिनेटली ये आप लोगों को हेल्प करेगा। साथ में काफ़ी अच्छा इंजन है जो कि स्मूथ है एंड पावर काफ़ी अच्छा देता है। साथ में जो फीचर्स है वो सही है। यस, कॉस्ट के वाइज में मैं इसको ये नहीं बोलूँगा कि ये थोड़ा सा कॉस्टली है, बट ये बोलूँगा कि आज के जो 125 cc के स्कूटर है उनके मुकाबले थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है, but still it's a premium scooter, तो प्रीमियम स्कूटर के लिए आप इतना चीज़ तो पे कर सकते हो। ये क्यों मैंने आप लोगों को बोला कि यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें नॉर्मल स्कूटर से अलग मिल जाती है एंड इसके वजह से आप लोगों को थोड़ा सा एक तरीके से बोलते हैं ना कि स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छा मिलेगा, फीचर्स काफ़ी अच्छे मिलेंगे एंड साथ में जो एक तरीके से बोलते हैं ना कि प्राइस है वो थोड़ा सा ऊपर की ओर चला जाता है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसका सबसे पहला और नया चीज़ वो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का एनिमेशन काफ़ी अच्छा है और साथ में यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा स्पीड, फिर यहाँ पे आप लोगों को टैकोमीटर मिल जाएगा जो कि स्कूटर में बहुत कम आता है। यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा टाइम, यहाँ पे आप लोगों को ओडो मिल जाएगा, इंजन कितना हाई हॉट एंड कोल्ड है, यहाँ पे आप लोगों को फ्यूल मिल जाएगा, यहाँ पे बैटरी, यहाँ पे क्या जो टेम्परेचर है वो, एंड आप लोग मोड को यहाँ से एंड यहाँ से सेट कर सकते हो। साथ में यहाँ पर भी स्विच दिया है तो वो हम लोग थोड़ा सा बाद में देखते हैं। सो यहाँ पे अगर आप लोग चेंज करोगे तो लाइक कितना किलोमीटर के बाद डिस्टेंस टू एम्प्टी बता रहा है, यहाँ पे आप लोगों को बैटरी बता रहा है, यहाँ पे आप लोगों को बताएगा कि कितना आप लोगों को माइलेज मिला है। तो again this is really good. And बैठने के बाद लाइक ऐसा लगता है कि आप लोग कुछ दूसरा चला रहे हो, कुछ प्रीमियम चीज़ है आपके पास वो आप चला रहे हो। तो एक बार स्टार्ट करके भी देख लेते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट। ओ, स्टार्ट होते ही एकदम से झकास हो गया और इंजन एकदम से स्मूथ है इसका। वाह, काफ़ी सही है। एंड अभी मेन चीज़ बात करते हैं इसका इंजन का। तो इसके अंदर है 125 cc का एयर कूल इंजन जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 9.78 bhp and आप 9.7 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। इंजन एकदम से स्मूथ एंड रिफाइंड है, पहले के मुकाबले वाइब्रेशन बहुत ही कम कर दिए है जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है। एंड अगर आप लोग इसको चलाओगे तो लो एंड मिड में आप लोगों को काफ़ी अच्छा पावर डिलीवरी मिल जाएगा। सस्पेंशन थोड़े से स्टिफर की ओर है बट स्टिल लाइक अगर आप लोग इसको थोड़ा सा स्पीड भगाने वाले हो तो काफ़ी अच्छा है। एंड इसका टॉप स्पीड आराम से 90 प्लस चला जाता है जो कि अगेन एक बहुत अच्छा चीज़ है। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ इन टायर्स के बारे में। तो टायर्स इसके बाकी स्कूटर के मुकाबले बहुत ही अलग है। तो टायर आप लोग ये जो देख रहे हो ये है 14 इंच का 120/70 सेक्शन का, और यहाँ पे आप लोगों को ये C8 का टायर मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप लोगों को डिस्क मिल जाएगा बट इसके अंदर ABS नहीं है। ABS आप लोगों को जो 160 वाला मॉडल है इसमें मिलेगा। यहाँ पे आप लोगों को CBS मिल जाएगा। Again still it's very good. And जो बड़े टायर है एलॉय आप लोगों को दिख रहा है ये एलॉय, एंड सेम चीज़ पीछे भी है। तो जो बड़े टायर है जिसकी वजह से आप लोगों को स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे आप लोगों को टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन मिल जाएगा फ्रंट में, एंड रियर में आप लोगों को रियर में भी आप लोगों को यहाँ पे सेम टायर मिल जाएगा 14 इंच का 120/70 का। एंड यहाँ पे जो सस्पेंशन है वो भी काफ़ी अच्छा है।
एंड पीछे आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा LED tail light, reflector, halogen signal indicators and यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए स्पेस दिया है। इसके अलावा हम लोग कुछ एडिशनल चीज़ों का बात करते हैं तो यहाँ पे जो स्विच गियर्स का क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो मैं यहाँ पे आपको चालू करके बता देता हूँ, ये काफ़ी प्रीमियम लगता है एंड LED light का थ्रो काफ़ी अच्छा है। साथ में यहाँ पे सिग्नल इंडिकेटर्स आप लोगों को मिल जाएंगे, जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हो ये है हेलोजन वाले, लेफ्ट एंड राइट दोनों भी। साथ में यहाँ पे आप लोगों को हॉर्न मिल जाएगा। वाह, हॉर्न काफ़ी ज़्यादा लाउड है नॉर्मल। और यहाँ पे कुछ आप लोगों को एडिशनल बटन मिल जाएंगे जैसे मैंने आप लोगों को बोला, बट स्विच गियर का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। ये मोड से भी आप सेम चीज़ यहाँ पे चेंज कर सकते हो एंड ये मोड से भी सेम चीज़ सेट करते हो। यहाँ से आप लोग कुछ चीज़ें सेट कर सकते हो, लाइक अगर आप लोगों को टाइम चेंज करना है या एनीथिंग। की मुझे इसका काफ़ी अच्छा लगा, तो ये जो की है वो थोड़ा सा अलग डिज़ाइन का है एंड यहाँ पे आप लोगों को Aprilia का लोगो मिल जाएगा। अभी एक और चीज़ जो मैं आप लोगों को बोलता हूँ, यहाँ पे आप लोगों को लगेज होल्डर मिल जाएगा। तो कुछ अगर आप लोगों को लगेज बैग कैरी करना है तो आप लोग यहाँ पे इजीली कनेक्ट कर सकते हो। बट ये जो फुट बोर्ड है वो थोड़ा सा छोटा है, तो अगर आप लोग बैग यहाँ पे रखोगे तो आप लोगों को थोड़ा अपना लेग का देखना पड़ेगा। साथ में यहाँ पे आप लोगों को और कोई एक्स्ट्रा लगेज होल्डर नहीं मिलेगा। एंड एक बार मैं आप लोगों को यहाँ पर बैठ के बता देता हूँ। So this is the view जो आप लोग देख रहे हो। मिरर्स काफ़ी बड़े एंड वाइड है, इनका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है एंड ये थोड़ा सा मतलब ब्रॉड और बड़ा लगता है। ऐसे बैठने के बाद आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगा, लेकिन हाँ अगर आप लोग यहाँ पे कुछ लगेज रखने वाले हो तो हो सकता है कि थोड़ा सा छोटा चीज़ है। So still it is what it is. और मैं भी आप लोगों को जो है थोड़ा इसका अपोजिट साइड बता देता हूँ। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा ये फिनिश दिया है जो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। और ये साइड में अगर आप लोग आ जाओगे तो यहाँ पे आप लोगों को ये मफलर का क्रोम वाला फिनिश मिल जाएगा, जो कि मुझे अगेन ये स्कूटर के अंदर काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे एक और चीज़ है कि ये जो इसके फुट पैग्स है वो फोल्डेबल है, तो अगर आप लोग यहाँ पे लाइक कनेक्ट करोगे तो वो इसे लगता ही नहीं कि यहाँ पे फुट पैग्स है। बट अगर आप लोग यहाँ पे पैर ईजिली पिलियन पैर रख के बैठ सकता है एंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ये चीज़ काफ़ी अच्छा है। अभी मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ इसके अंदर, और वो है अंडर सीट स्टोरेज। तो वो भी एक बार देख लेते हैं कि कितना है। तो पहले इसको ओपन करते हैं। सीट काफ़ी हल्का है इसका एंड जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हो तो इतना स्पेस है इसके अंदर। साथ में आप लोगों को यहाँ पे लाइट मिल जाएगा, आपका यहाँ पे हाफ फेस हेलमेट आ जाएगा, फुल फेस नहीं आएगा। यहाँ पे आप लोगों को कुछ किट मिल जाएगा और यहाँ पे चार्जिंग का भी ऑप्शन दिया है। सो अगर आप लोगों को मोबाइल चार्ज करना है तो अंदर रख के आप इजीली कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को पेट्रोल के लिए नॉब मिल जाएगा, आप लोगों को सीट ऊपर करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो पेट्रोल टैंक का इसका कैपेसिटी है वो है 6 लीटर का, और माइलेज आप लोगों को आराम से इसके अंदर मिल जाएगा 40 से लेके 45 तक का, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है एक प्रीमियम स्कूटर के हिसाब से।
अभी मैं आप लोगों को यहाँ पर बैठ के बता देता हूँ कि पिलियन का सीट भी कितना कंफर्टेबल है, like compare to the rider. तो राइडर का सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है एंड अगर थोड़ा सा मैं पीछे जाऊँ तो यस, हाँ, पिलियन का सीट भी अच्छा है, कंफर्टेबल है। So it's like a really good. So guys, Aprilia SR 125 का ऑन रोड प्राइस जाता है करंटली मेरे यहाँ पे Thane में 1,35,000 तक का। और अगर आप लोग SR 160 के लिए जाओगे तो उसका थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा पावर चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा फन करना है, थोड़ा सा ज़्यादा टॉप स्पीड चाहिए तो डेफिनेटली आप लोग SR 160 के लिए भी जा सकते हो। बट ये है SR 125। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं SR 160। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को ये स्कूटर लेना है तो इसके रिगार्डिंग कोई भी तरीके का क्वारी है सो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हो या फिर जो है सोनिया मोटर्स उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you so much for watching and bye bye.